हेलो गाइस, स्वागत है आपका Prabhakar MBBS में। आज का टॉपिक है सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक बोल सकते हैं ब्लड में anemia को। देखो, anemia का वर्ड को पहचानो पहले। ईमिया का मतलब क्या होता है? ईमिया का मतलब होता है ब्लड। anemia का मतलब क्या हो गया कि ब्लड का लॉस होगा, मतलब ब्लड में रिडक्शन होगा। किस किस चीज़ का रिडक्शन होगा और क्यों होगा, इसका काउज भी पता करेंगे, इसका क्या एक एक रीज़न है, अपन इसमें डिस्कस करेंगे। देखो, सबसे बड़ी बात क्या है, anemia. Anemia मतलब क्या हो जाएगा, ईमिया, और ईमिया का मतलब ही होता है ब्लड। ईमिया का मतलब क्या हो गया, ब्लड, और anemia मतलब हो गया तुम्हें डिक्रीज, मतलब ब्लड का डिक्रीज। कैसे ब्लड का डिक्रीज? ब्लड का या तो उसके ब्लड का जो कंपोनेंट है आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, किस चीज़ का डिक्रीज होता है, अपन इस टॉपिक में बात करेंगे। मतलब अपन सिंपल बात कर सकते हैं, anemia क्या है? Anemia एक ब्लड डिसऑर्डर है। क्या ब्लड डिसऑर्डर है? तो ब्लड डिसऑर्डर क्यों है? क्योंकि इसमें रिडक्शन होता है। किस चीज़ का रिडक्शन होता है? इसमें रिडक्शन होता है आरबीसी जो है, आरबीसी का काउंट तुम्हें डिक्रीज देखने को मिलेगा। क्यों मिलेगा इसका भी अपन डिस्कशन करेंगे। और याद रखना, इसमें हीमोग्लोबिन, जब आरबीसी का काउंट डिक्रीज हो रहा है तो इसका मतलब हीमोग्लोबिन कंटेंट भी तुम्हें कम देखने को मिलेगा। हीमोग्लोबिन कंटेंट भी तुम्हें कम देखने को मिलता है। और सबसे इंपॉर्टेंट जो अपन कंपैरिजन कभी-कभी आपको जब क्लिनिकल आएगी ना, तो जैसे iron deficiency anemia बहुत इंपॉर्टेंट है यूनिवर्सिटी पॉइंट ऑफ व्यू से, वहाँ से क्लिनिकल आ सकता है। पैक्ड सेल वॉल्यूम भी आपको देखने को पड़ सकता है। अपन इस ये जो पीसीबी है ना, पीसीबी भी इसमें anemia में डिक्रीज देखने को मिलता है। इस पर एक सेपरेट टॉपिक रहेगा, पीसीबी, पैक्ड सेल वॉल्यूम और हीमोग्लोबिन कंसंट्रेशन वगैरह किस तरह से निकालते हैं, अपन एक सेपरेट वीडियो बनेगा। नहीं तो इस वीडियो में थोड़ा सा यह वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाएगा, इसीलिए इस वीडियो में अपन डिस्कस नहीं करेंगे कुछ टॉपिक को। इसमें क्या होता है कि जो पैक्ड सेल वॉल्यूम है ना, ये भी तुम्हें डिक्रीज देखने को मिलेगा। मतलब anemia क्या है, एक ब्लड डिसऑर्डर है। क्यों है? क्योंकि इसमें रिडक्शन होता है किस चीज़ का, आरबीसी का काउंट का डिक्रीज होता है, हीमोग्लोबिन कंटेंट डिक्रीज होता है और पैक्ड सेल वॉल्यूम डिक्रीज मिलेगा, देखने को मिलेगा, मतलब पीसीबी डिक्रीज मिलेगा। क्यों होता है, इसका काउज क्या है? इसका काउज यहाँ पे क्या होता है कि आरबीसी का काउंट डिक्रीज क्यों? क्योंकि प्रोडक्शन ही कम होता है, आरबीसी का प्रोडक्शन कम होता है। इसका रीजन अपन पढ़ेंगे इस टॉपिक में। आरबीसी का प्रोडक्शन कम होने के कारण आरबीसी काउंट कम होगा। और दूसरा इंपॉर्टेंट, इसमें आरबीसी का जब प्रोडक्शन कम हो रहा है, इसका मतलब आरबीसी का इसमें डिस्ट्रक्शन बढ़ जाता है। आरबीसी का डिस्ट्रक्शन बढ़ गया, इसका मतलब आरबीसी काउंट और कम हो जाएगा। तो और दूसरी बात, जो एक्सेस बॉडी से जो है ना ब्लड ज़्यादा से ज़्यादा लॉस होता है, ये तीन ऐसे काउज है, इस तीन काउज के कारण आरबीसी का काउंट डिक्रीज देखने को मिलेगा, हीमोग्लोबिन कंटेंट तुम्हें डिक्रीज देखने को मिलेगा और पीसीबी तुम्हें डिक्रीज देखने को मिलेगा। अगर अपन बात करें क्लासिफिकेशन का, क्लासिफिकेशन को दो बेसिस पे डिवाइड किया है। एक तो मॉर्फोलॉजिकल, मॉर्फोलॉजी क्या है, एक्सटर्नल स्ट्रक्चर आपका क्या है, एक्सटर्नल स्ट्रक्चर के बेसिस पे इसको मतलब मॉर्फोलॉजी मतलब साइज और कलर, आरबीसी का क्या साइज है, आरबीसी क्या क्या कलर है, इसके बेसिस पे एक डिवीजन किया गया है उसे बोलते हैं मॉर्फोलॉजिकल डिवीजन। अगर उसका इटियोलॉजिकल, इटियोलॉजिकल बेसिस देख लेते हैं तो इटियोलॉजी बेसिस देखेंगे तो उसमें क्या, जैसे कॉज का बात करें या ओरिजिन के बेसिस पे बात करें तो इस डिवीजन को बोलेंगे इटियोलॉजिकल क्लासिफिकेशन। कुछ दो, एक मॉर्फोलॉजिकल क्लासिफिकेशन, एक एटियोलॉजिकल क्लासिफिकेशन बोलेंगे। अगर बात करें मॉर्फोलॉजी में, तो मॉर्फोलॉजी में क्या क्या देखते हैं अपन, एक्सटर्नल स्ट्रक्चर। एक्सटर्नल स्ट्रक्चर क्या होता है कि उसका साइज क्या है और उसका कलर क्या है। अगर साइज जो देखेंगे ना, उस साइज को रिप्रेजेंट करेगा एमसीवी, मीन कॉर्पस्कुलर वॉल्यूम। इसको भी अपन सेपरेट टॉपिक में बात करेंगे, नहीं तो यह टॉपिक लंबा हो जाएगा, ये वीडियो लंबा हो जाएगा। तो एमसीबी साइज देखने के लिए एमसीबी अपन देखेंगे, मीन कॉर्पस्कुलर वॉल्यूम देखेंगे। मीन कॉर्पस्कुलर वॉल्यूम क्या होता है अपन इसमें थोड़ा सा बात करेंगे उसके बारे में। और इसमें कलर देखने के लिए मीन कॉर्पस्कुलर हीमोग्लोबिन कंसंट्रेशन देखेंगे, मतलब एमसीएचसी देखेंगे। ये भी थोड़ा थोड़ा अपन इसमें डिस्कस करेंगे, लेकिन इसका सेपरेट वीडियो रहेगा, बहुत छोटा वीडियो रहेगा लेकिन रहेगा। तो इटियोलॉजिकल क्या हो जाएगा, कॉज और ओरिजिन के बेसिस पे अपन इससे बात करेंगे। अगर बात करें मॉर्फोलॉजिकल बेसिस पे जो क्या-क्या क्लासिफिकेशन होता है, अपन इसका बात करें मॉर्फोलॉजिकल बेसिस का बात करें तो मॉर्फोलॉजिकल बेसिस पे anemia का चार टाइप तुम्हें देखने को मिलेगा। कौन-कौन टाइप तुम्हें देखने को मिलेगा? एक तो तुम्हें मिल जाएगा क्या, एक मिलेगा तुम्हें नॉर्मोसाइटिक नॉर्मोक्रोमिक anemia. क्या? नॉर्मोसाइटिक नॉर्मोक्रोमिक anemia. एक हो जाएगा मैक्रोसाइटिक नॉर्मोक्रोमिक anemia, एक हो जाएगा मैक्रोसाइटिक हाइपोक्रोमिक anemia, एक हो जाएगा माइक्रोसाइटिक हाइपोक्रोमिक anemia हो जाएगा। देखो इस टर्म को अपन समझते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। और उसमें क्या हो जाएगा कि इसमें किस तरह से क्यों हम साइज ऑफ आरबीसी देखते हैं, क्यों साइज ऑफ आरबीसी कम होता है, नॉर्मल होता है, इसको अपन अच्छे तरीके पहले समझते हैं, फिर इसको अपन नॉर्मल रेंज बात करेंगे क्या होता है। देखो सबसे पहले अपन बात करें या चार टाइप का, तो पहला टर्म है अपन नॉर्मोसाइटिक का। क्या? नॉर्मो, नॉर्मोसाइटिक का। इस नॉर्मोसाइटिक का मतलब समझना, नॉर्मोसाइटिक क्या होता है। नॉर्मो जो वर्ड आया ना, तो यह दो वर्ड से आया है। एक तो तुम्हारा हो गया ये, इसका मतलब हो गया नॉर्मल, नॉर्मो का मतलब नॉर्मल, और ये जो तुम्हारा साइटिक है ना, और साइटिक का एक सिनोनिम होता है साइट। साइट वर्ड से आया साइटिक, साइट रिप्रेजेंट करता है सेल को, सेल के साइज को। मतलब अगर आरबीसी का सेल का साइज देखेंगे, अगर वह नॉर्मल है तो उसे हम क्या बोलेंगे, नॉर्मोसाइटिक बोलेंगे। यही यहाँ पे टर्म है नॉर्मोसाइटिक। क्यों? इसमें आरबीसी का सेल का साइज नॉर्मल होता है, इसीलिए अपन इसे क्या बोलेंगे, नॉर्मोसाइटिक बोलेंगे। क्या बोलेंगे उसे, नॉर्मोसाइटिक बोलेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट था। तो देखो इसमें क्या हो जाएगा कि अब एक दूसरा टर्म आता है इसमें नॉर्मोक्रोमिक।
नॉर्मोक्रोमिक। नॉर्मोक्रोमिक में क्या हो जाएगा कि ये नॉर्मो क्या रिप्रेजेंट करेगा तुम्हारा, नॉर्मल। नॉर्मो क्या करेगा, नॉर्मल। और यह क्रोमिक का मतलब क्या होता है, क्रोमिक का मतलब होता है कलर। क्रोमिक का मतलब हो गया कलर, मतलब नॉर्मल कलर। नॉर्मोसाइटिक मतलब क्या हो जाएगा, नॉर्मल कलर। और नॉर्मल कलर क्या हो जाएगा, आरबीसी का कलर देखेंगे, किसका, आरबीसी का कलर क्या होता है, रेड कलर होता है। क्या होता है, रेड कलर होता है। और इस रेड कलर के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल होता है, तुम्हारा हीमोग्लोबिन। इसका मतलब नॉर्मो का मतलब नॉर्मल है, क्या नॉर्मल है, उसका कलर नॉर्मल है, इसका मतलब हीमोग्लोबिन उसका क्या है, नॉर्मल है। तो अपन बात करेंगे इसे नॉर्मोसाइटिक और नॉर्मोक्रोमिक। पहला टाइप है नॉर्मोसाइटिक का मतलब समझ आएगा नॉर्मल सेल का साइज, और नॉर्मोक्रोमिक का मतलब हो गया नॉर्मल है उसका हीमोग्लोबिन। तो इसका मतलब इसी से समझते हैं अपन। इसमें क्या होता है कि नॉर्मोसाइटिक सेल का साइज नॉर्मल, तो मतलब सेल का साइज तुम्हारा नॉर्मल रहेगा। और यहाँ पे एमसीबी वॉल्यूम याद रखना है, एमसीबी अपन बताते हैं थोड़ा सा, एमसीबी याद रखना, इसमें वॉल्यूम है ना, तो वॉल्यूम है तो इसका क्यूबिक यूनिट रहेगा, माइक-, क्यूबिक माइक्रो यूनिट रहेगा, माइक्रो, तो इसका हो जाएगा 90 हो जाएगा। और यहाँ पे, अ, कलर का बात करेंगे तो क्या, कलर तो नॉर्मल है, अपन डिस्कस किया नॉर्मोक्रोमिक, क्रोमिक मतलब हीमोग्लोबिन नॉर्मल, हीमोग्लोबिन नॉर्मल, इसका मतलब क्या हो जाएगा कलर नॉर्मल, इसका मतलब आरबीसी का कलर तुम्हें नॉर्मल देखने को मिलेगा। और याद रखना आरबीसी का कलर नॉर्मल है तो वहाँ पे haemoglobin, mean corpuscular haemoglobin concentration, इसका मतलब नॉर्मल है, हीमोग्लोबिन नॉर्मल है। हीमोग्लोबिन नॉर्मल कितना परसेंटेज में होता है, 30% होता है। इस चीज़ को याद रखना, 30% होता है, बस इतना याद रखना, टर्म समझो सब याद हो जाएगा। अपन यहाँ पे एक टर्म आया ना, एमसीवी और एमसीएच क्या होता है, एमसीवी और एमसीएच क्या होता है। एमसीवी का मतलब हो गया तुम्हारा mean corpuscular volume, mean corpuscular volume भी बोलेंगे, या इसे हम क्या बोलेंगे, मीन सेल वॉल्यूम भी बोलेंगे। और मीन सेल वॉल्यूम बोलेंगे। इसमें क्या करते हैं अपन, मेजर करते हैं, किस चीज का मेजर करते हैं, इसमें जो एवरेज सेल वॉल्यूम है ना, क्या average volume of RBC, RBC का एवरेज वॉल्यूम क्या है उसको अपन मेजर करते हैं एमसीवी में। बस इतना याद रखना, इस पे अपन सेपरेट वीडियो बनेगा और अच्छे तरीके से अपन डिस्कस करेंगे। मतलब एवरेज वॉल्यूम ऑफ आरबीसी को क्या बोलेंगे, मीन कॉर्पस्कुलर वॉल्यूम बोलेंगे। एक टर्म आता है एमसीएचसी, क्या आता है एमसीएचसी, इस टर्म को समझना। एमसीएचसी का मतलब होता है मीन कॉर्पस्कुलर Haemoglobin concentration, mean corpuscular haemoglobin concentration. इसका मतलब ये भी क्या करेगा, तुम्हारा मेजरमेंट करेगा। किस चीज का मेजरमेंट करेगा? Average haemoglobin concentration in a given volume of RBC. जो तुम्हारा आरबीसी का वॉल्यूम दिया गया ना, उसका क्या एवरेज हीमोग्लोबिन कंसंट्रेशन है उसको मेजर करना, उसे बोलते हैं एमसीएचसी। एमसीएचसी और एमसीएचसी नॉर्मो, नॉर्मल याद रखना थर्टी होता है, नॉर्मल थर्टी होता है। अब नेक्स्ट क्या है यहाँ पे, दूसरा टाइप है मैक्रोसाइटिक नॉर्मोक्रोमिक। मैक्रोसाइटिक नॉर्मोक्रोमिक, तो देखो मैक्रो का मतलब क्या होगा, मैक्रो मतलब लार्ज और साइटिक मतलब हो गया सेल साइज। ऐसा anemia जिसका सेल साइज ज्यादा हो, ज्यादा हो, इसका मतलब यहाँ पे आरबीसी का साइज तुम्हें क्या देखने को मिलेगा, ज्यादा। और नॉर्मोक्रोमिक, नॉर्मो का मतलब हुआ नॉर्मल, क्रोमिक का मतलब हीमोग्लोबिन। ऐसा anemia जिसमें, जिसका सेल साइज तो ज्यादा है लेकिन हीमोग्लोबिन तुम्हें नॉर्मल देखने को मिलेगा, मतलब एमसीएचसी नॉर्मल के बराबर होगा। और नॉर्मल का बराबर बोले तो यहाँ पे थर्टी है तो इसका भी थर्टी होगा एमसीएचसी। और याद रखना जब हीमोग्लोबिन तुम्हारा नॉर्मल है जिसका मतलब कलर भी आरबीसी का नॉर्मल होगा ना, तो मतलब यहाँ पे नॉर्मल हो जाएगा कलर। और एक चीज याद रखना, यहाँ पे साइज ज़्यादा है ना, साइज ज़्यादा है इसका मतलब वॉल्यूम सेल का ज़्यादा होगा, वॉल्यूम सेल का ज़्यादा है तो वो मोर देन नाइन्टी होगा, नॉर्मल से ज़्यादा होगा, होगा ना। तो मतलब क्या हो गया कि मैक्रो का मतलब हो गया, वर्ड को समझो कुछ नहीं है, फिजियोलॉजी बस समझने के लिए है। मैक्रो मतलब लार्ज, साइटिक मतलब सेल साइज, मतलब आरबीसी का सेल साइज तुम्हें ज़्यादा देखने को मिलेगा। एमसीवी मतलब जब सेल साइज ज़्यादा है इसका वॉल्यूम्स आरबीसी का ज़्यादा होगा, इस मतलब नॉर्मल से ज़्यादा होगा, मोर देन नाइन नाइन्टी। इस तरह से हर चीज़ को पकड़ना है। और थर्ड जो टाइप है macrocytic hypochromic. Macrocytic hypochromic, macro का मतलब ज़्यादा, साइटिक मतलब सेल साइज। अगर नॉर्मल से सेल साइज ज़्यादा है आरबीसी का तो उसे बोलेंगे मैक्रोसाइटिक। देखो आरबीसी का साइज तुम्हें लार्ज होगा। और दूसरा जब आरबीसी का साइज तुम्हें ज़्यादा है ना, जो नॉर्मल का एमसीवी है उससे तुम्हें मोर देन नाइन्टी इसका एमसीवी वैल्यू देखने को मिलेगा। और याद रखना यह हाइपोक्रोमिक है, हाइपो का मतलब होता है कम, हाइपो का मतलब हो गया, हाइपो वर्ड क्या रिप्रेजेंट करता है भाई, हाइपो का मतलब हो गया तुम्हें डिक्रीज या कम, कम। इसका मतलब क्रोमिक का मतलब क्या हो गया, क्रोमिक का मतलब कलर, कलर किसका, आरबीसी का। और यह कलर कब आता है बेटा, यह हीमोग्लोबिन पे डिपेंड करता है। इसका मतलब हाइपो जिसमें हीमोग्लोबिन तुम्हें कंसंट्रेशन कम देखने को मिलेगा, इसका मतलब आरबीसी का कलर तुम्हें कम देखने को मिलेगा, इसका मतलब इसका आरबीसी का कलर जो होगा तुम्हें लेस होगा। और इसमें एमसीएचसी हाइपो है ना लेस देन थर्टी, थर्टी क्या है, जो नॉर्मल का है उससे तुम्हें ती-, कम देखने को मिलेगा, लेस देन 30। और फोर्थ जो है ना, फोर्थ है तुम्हारा माइक्रोसाइटिक। माइक्रो का मतलब छोटा, जो नॉर्मल साइज है तुम्हारा उससे छोटा होगा, मतलब इसका आरबीसी का साइज छोटा होगा सेल में। और अगर हाइपोक्रोमिक का सेम, हाइपो मतलब कम, क्रोमिक का मतलब हीमोग्लोबिन कंसंट्रेशन कम देखने को मिलेगा। जब हीमोग्लोबिन कंसंट्रेशन कम देखने को मिलेगा तो इसका मतलब एमसीएचसी तुम्हें कम देखने को मिलेगा नॉर्मल से। नॉर्मल का 30 है तो लेस देन 30 यहाँ पे देखने को मिलेगा यहाँ पे भी। और यहाँ पे जब नॉर्मल हीमोग्लोबिन कम है, इसका मतलब तुम्हें जो कलर है ना आरबीसी का वो भी तुम्हें लेस देखने को मिलेगा। और जब कलर यहाँ पे देखिए स्मॉल साइज का है ना आरबीसी, जब सेल का साइज छोटा है इसका मतलब उसका वॉल्यूम कम होगा ना, तो लेस देन 83 हो जाएगा, नॉर्मल से कम हो गया। ये इंपॉर्टेंट है भाई। अब नेक्स्ट टॉपिक आता है इसमें इटियोलॉजिकल क्लासिफिकेशन क्या होता है। क्या इटियोलॉजिकल क्लासिफिकेशन क्या होता है समझना, एक एक चीज को कंपैरिजन करेंगे, इसको रटने की जरूरत नहीं है। Anemia बहुत सिंपल है, अगर नहीं समझ में आया ना तो आप बताना। टॉपिक इजी है, थोड़ा सा कोशिश करना कंसंट्रेशन करने की, कंसंट्रेट करने की। अब आता है इटियोलॉजिकल क्लासिफिकेशन का अपन बात करें तो इसमें भी तुम्हें छह टाइप का देखने को मिलेगा। कौन कौन? तो पांच टाइप का। एक तो होता है हीमोरेजिक anemia पाला, दूसरा हो जाएगा hemolytic anemia, तीसरा हो जाएगा iron deficiency anemia, चौथा हो जाएगा तुम्हारा एप्लास्टिक anemia और पांचवा हो जाएगा anemia ऑफ क्रॉनिक डिजीज। अपन सेपरेटली सबको कंपेरिजन करके बात करेंगे यहाँ पे। अगर hemolytic anemia का बात करें ना तो देखो, सॉरी हीमोरेजिक anemia, पहला anemia जो है हीमोरेजिक anemia का बात करेंगे तो मेरा एक ही फंडा है बेटा, क्या है, हम एक चीज़ को टॉपिक के वर्ड को तोड़ते हैं। क्या करते हैं, पहले हीमोरेजिक का मतलब अपन समझेंगे, हीमोरेजिक का मतलब अपन समझेंगे क्या होता है हीमोरेजिक। हीमोरेजिक का मतलब समझेंगे। हीमोरेजिक का मतलब क्या हो गया, हीमोर का, हिम का मतलब होता है ब्लड, हेजिक हीमोरेजिक का मतलब हो गया लॉस ऑफ ब्लड, ब्लड का लॉस किससे, फ्रॉम डैमेज ब्लड वेसल्स। जो डैमेज्ड ब्लड वेसल्स है ना, उस डैमेज्ड ब्लड वेसल्स से जो ब्लड का लॉस होगा उसे बोलेंगे हीमोरेजिक। मतलब हिम का मतलब हो गया तुम्हारा ब्लड। तो इसी में देखो ये जो हीमोरेजिक है ना anemia, ये हीमोरेजिक का मतलब हो गया एक्सेसिव लॉस जब हो जाए ब्लड का तब हम बोलेंगे हीमोरेजिक anemia. एक चीज याद रखना, हीमोरेजिक anemia दो टाइप का होता है, एक तो हो गया एक्यूट, एक हो जाएगा क्रॉनिक। एक हो जाएगा एक्यूट और एक हो जाएगा क्रॉनिक। जो एक्यूट है ना, तो एक्यूट का मतलब होता है तुम्हारा क्विकली, क्विकली, या इसे हम बोल सकते हैं सडन, सडन। इसी से समझ में आ गया होगा। अगर ब्लड का लॉस हमारी बॉडी से क्विकली हो, सडन हो, तो उसे बोलेंगे हिम एक्यूट हिमोरेजिक। क्या बोलेंगे? एक्यूट हिमोरेजिक anemia बोलेंगे। और एक्यूट हिमोरेजिक anemia, इसका मतलब एक्यूट हिमोरेजिक anemia एक बार लिख देते हैं। एक्यूट हिमोरेजिक मतलब क्या हो गया? Loss of blood, loss of blood, loss of केवल ब्लड नहीं, ज्यादा से ज्यादा लॉस ऑफ ब्लड, उसे बोलेंगे एक्यूट प्लस हिमोरेजिक, दोनों को मिला के बोलेंगे एक्यूट हिमोरेजिक। याद रखना सडन और क्विकली लिखना जरूरी है, नहीं तो मीनिंग चेंज हो जाएगा। तो मतलब क्या हो गया कि यहाँ पे ये दोनों में जब ब्लड का लॉस ज्यादा हो गया और सडन हो गया ना, इसका मतलब क्या हो गया, हमारे बॉडी से आरबीसी निकला और आरबीसी कम है ना, कम हो गया। जब आरबीसी कम हो गया बेटा तो हीमोग्लोबिन भी कम हो जाएगा ना। जब हीमोग्लोबिन कम हो गया तो इसका मतलब हीमोग्लोबिन कम होना, तो उसे हम क्या बोलेंगे, हाइपो और क्रोमिक। क्या बोलेंगे? क्रोमिक। क्यों? हीमोग्लोबिन कम, इसका मतलब कलर्ड आरबीसी का लेस होगा, तो उसे बोलेंगे हाइपोक्रोमिक। और याद रखना इसमें क्या हो जाएगा कि जो एक्यूट है ना, एक्यूट, एक्यूट में क्या हो जाएगा कि, अ, हीमोग्लोबिन कम हुआ। तो एक चीज समझना यहाँ पे, एक चीज समझना यहाँ पे, ये जो हाइपोक्रोमिक है ना, ये हेमोरेजिक का दूसरा कंडीशन हो जाएगा। अगर ये लंबे समय तक ब्लड निकला तो वो तुम्हें हाइपोक्रोमिक होगा। अगर सडन ब्लड लार्ज अमाउंट में लॉस हो रहा है तो वहां का जो कंडीशन होगा एक्यूट के केस में, ये तो तुम्हारा हो जाएगा क्रॉनिक के केस में। Large amount of blood blood slowly slowly निकल रहा है तो उसमें तो हाइपोक्रोमिक हो जाएगा, क्योंकि बहुत ज्यादा ब्लड निकल जाएगा, बहुत ज्यादा हीमोग्लोबिन का लॉस हो जाएगा वहां पे। लेकिन जब सडन बात कर रहे हैं ना, तो इस केस में तुम्हारा हीमोग्लोबिन, हीमोग्लोबिन जो निकलेगा तुम्हारा यहाँ पे जो एच, एम एच सी मतलब mean corpus, mean corpuscular haemoglobin concentration है, वो तुम्हें नॉर्मल देखने को मिलेगा। नॉर्मल जब तुम्हें देखने को मिलेगा तो उस कंडीशन को बोलेंगे नॉर्मोक्रोमिक, नॉर्मोक्रोमिक, क्योंकि उसमें हीमोग्लोबिन नॉर्मल है ना, हीमोग्लोबिन नॉर्मल रहेगा, भले ही निकल जाएगा एक सडन, सडन जल्दी निकल जाएगा, लेकिन हीमोग्लोबिन तुम्हें वहाँ पे कम, उतना लार्ज अमाउंट नहीं हो पाता जितना तुम्हें एक क्रोनिक के केस में होगा। इसीलिए यहाँ पे जो कलर है आरबीसी का वो नॉर्मल रहेगा, क्रोमिक मतलब कलर और नॉर्मल, नॉर्मल रहेगा, इसका मतलब यहाँ पे नॉर्मोक्रोमिक होगा। और यहाँ पे जो हो जाएगा आरबीसी का, याद रखना जो आरबीसी निकल रहा है क्या उसका सेल साइज कम हो रहा है क्या? आरबीसी तो निकल रहा है, आरबीसी ब्लड लॉस हो रहा है, इसका मतलब आरबीसी निकल रहा है, आरबीसी का साइज तो छोटा नहीं हो रहा है ना, कंप्लीटली निकल रहा है, क्या छोटा हो रहा है क्या? नहीं हो रहा। तो इसी इसीलिए क्या बोलेंगे, नॉर्मोसाइटिक बोलेंगे। क्या बोलेंगे? नॉर्मोसाइटिक बोलेंगे, नॉर्मोसाइटिक बोलेंगे। ये तो तुम्हारा एक्यूट का केस था। अगर हम बात करेंगे क्रॉनिक का केस, क्रॉनिक का केस, क्रॉनिक हिमोरेजिक कंडीशन में क्रॉनिक का मतलब होता है तुम्हारा, क्रॉनिक का मतलब हो गया तुम्हारा स्लो। स्लो बोले तो gradual decrease in RBC, RBC का ग्रेजुअल डिक्रीज होना उसे बोलेंगे क्रॉनिक। और ये दोनों को मिला दो इसमें हीमोरेजिक, हीमोरेजिक दोनों मिला के बोलेंगे क्रॉनिक हीमोरेजिक। और क्रॉनिक हीमोरेजिक कंडीशंस में तुम्हें क्या हो जाएगा, जो आरबीसी है ना यह माइक्रोसाइटिक होगा और दूसरा हाइपोक्रोमिक होगा, माइक्रोसाइटिक और हाइपोक्रोमिक। और एक्यूट के केस में क्या था, नॉ-, दोनों नॉर्मल था, नॉर्मोसाइटिक था और नॉर्मोक्रोमिक था। मतलब क्या हो जाएगा, एक्यूट के केस में जो आरबीसी नॉर्मोसाइटिक नॉर्मोक्रोमिक होगा और क्रॉनिक के केस में जो आरबीसी है माइक्रोसाइटिक हाइपोक्रोमिक तुम्हें देखने को मिलेगा। क्या माइक्रोसाइटिक हाइपोक्रोमिक देखने को मिलेगा। अगर हीमोलाइटिक का बात करें ना, अब दूसरा hemolytic anemia. Hemolytic anemia क्या होता है, hemolytic anemia क्या होता है, देखो हिमो, हिम का मतलब हो गया ब्लड, लाइटिक मतलब होता है कि सेल का लाइसिस होके आरबीसी का डिस्ट्रक्शन हो रहा है। एक चीज याद रखना, आरबीसी का लाइफ स्पेन 120 दिन का होता है। नॉर्मली आरबी तो, आरबीसी तो डिस्ट्रॉय होता है, आरबीसी का तो डिस्ट्रक्शन होता है, लेकिन उसे हम जब हमारे नॉर्मल लाइफ में आरबीसी का डिस्ट्रक्शन होता है तो सबको hemolytic anemia होना चाहिए ना, नहीं, एक ऐसा कंडीशन होगा, क्या एक ऐसा कंडीशन होगा जिसमें आरबीसी जो डिस्ट्रॉय होगा ना, वो आरबीसी का डिस्ट्रॉय बहुत फास्टर होता है, इतना फास्टर होगा कि वह रिप्लेस नहीं कर पाता है, रिप्लेस नहीं कर पाता है, उस कंपनसेट उसे नहीं कर पाता है जो लॉस हो रहा है, तो उसे क्या बोलेंगे अपन, hemolytic anemia बोलेंगे, hemolytic anemia बोलेंगे। मतलब क्या हो जाएगा, RBC destroy faster than they can be replaced, मतलब जितना आरबीसी का डिस्ट्रक्शन हो रहा उतना सिंथेसिस नहीं हो रहा है, इसका मतलब उस कंडीशन को क्या बोलेंगे, hemolytic anemia बोलेंगे। Hemolytic anemia में क्या है, आरबीसी का डिस्ट्रक्शन होता है, अपन बात कर लिए, इसका भी याद रखना दो टाइप होता है, एक होता है एक्सट्रिंसिक hemolytic anemia, एक होता है एक्सट्रिंसिक hemolytic anemia. जो एक्सट्रिंसिक, सपोज अपन बात करें पहले एक्सट्रिंसिक, एक्सट्रिंसिक का, तो एक्सट्रिंसिक का मतलब इसे हम क्या बोलेंगे, एक्सट्रिंसिक anemia को हम एक्वायर्ड भी बोलते हैं। क्या बोलेंगे, एक्वायर्ड hemolytic anemia भी बोलेंगे। क्यों? क्योंकि इसे एक्वायर्ड करते हैं बेटा। कैसे करते हैं, यह जो पहले एक्सट्रिंसिक का मतलब समझो, एक्सट्रिंसिक का मतलब होता है क्या, एक्सट्रिंसिक का मतलब होता है कि जो आरबीसी के आउटसाइड जो भी फैक्टर हो, अगर उसके कारण अगर आरबीसी का डिस्ट्रक्शन हो तो उसे बोलेंगे एक्सट्रिंसिक हीमो, hemolytic anemia, मतलब caused by factor outside the RBC. मतलब क्या बोलेंगे, caused by factor outside the RBC. ये बोल सकते हैं अपन ना, हम बोल सकते हैं। ये जैसे कि सपोज को आप, आप एंटीबॉडीज ले, कोई भी एंटीबायोटिक ले रहे हो या कोई भी मेडिसिन ले रहे हो अपन, या कोई भी, उम, एंटीबॉडीज है उसके कारण आरबीसी का डिस्ट्रक्शन हो रहा है, मतलब आरबीसी के अंदर नहीं हो रहा है ना, ये, ये आरबीसी के बाहर के फैक्टर के कारण जो हिमोलाइ आरबीसी का डिस्ट्रक्शन हो रहा है ना, उसको बोलेंगे एक्सट्रिंसिक hemolytic anemia बोलेंगे, एक्सट्रिंसिक hemolytic anemia बोलेंगे। अगर एक्सट्रिंसिक hemolytic anemia का बात करेंगे तो यह क्यों होगा? यह एक लीवर फेल्यूर के कारण होता है, यह या तो रीनल डिसऑर्डर के कारण तुम्हें देखने को मिलेगा, या हाइपर स्प्लेनिज्म हो जाए तब तुम्हें देखने को मिलेगा, या कोई बर्निंग हो जाए, बर्न हो तब देखने को मिलेगा, या कोई इन्फेक्शन हो जाए जैसे हेपेटाइटिस में या मलेरिया के केस में हो सकता है, या कोई ड्रग्स ले रहे हो ना आप, पेनिसिलिन वगैरह एंटीबायोटिक ले रहे हो तब हो सकता है, या कोई भी ऑटो इम्यून डिजीज है तो जिससे रूमेटॉइड आर्थराइटिस उस केस में हो सकता है। लेकिन एक चीज़ याद रखना, इस केस में क्या होता है, जो आरबीसी है ना वो आरबीसी इरेगुलर होगा और माइक्रोसाइटिक और हाइपोक्रोमिक होगा। क्या होगा? इरेगुलर होगा, माइक्रोसाइटिक और हाइपोक्रोमिक होगा। माइक्रोसाइटिक वही जब सेल आरबीसी मतलब रेड ब्लड सेल का साइज तुम्हें कम रहे दिखे तो उसे बोलेंगे माइक्रोसाइटिक, कम दिखे। अगर हाइपोक्रोमिक, हाइपो मतलब कम, क्रोमिक का मतलब कलर, मतलब जो नॉर्मल रेड ब्लड सेल का कलर है ना, अगर उससे अगर कलर तुम्हें कम देखने को मिले तो उसे बोलेंगे हाइपोक्रोमिक। क्या बोलेंगे? हाइपोक्रोमिक। इसे माइक्रोसाइटिक और हाइपोक्रोमिक बोलेंगे। दूसरा है इसमें intrinsic hemolytic anemia. Intrinsic hemolytic में दो एग्जांपल याद रखना, सिकल सेल anemia और थैलेसेमिया। सिकल सेल anemia और थैलेसेमिया। सिकल सेल anemia और थैलेसेमिया पे छोटा सा वीडियो बनेगा, वो अपन नेक्स्ट वीडियो में अपन डिस्कस करेंगे सिकल सेल anemia और थैलेसेमिया को। अगर बात करें इंट्रिंसिक का, तो इंट्रिंसिक का मतलब क्या हो गया बेटा? Intrinsic, intrinsic hemolytic anemia. Intrinsic का मतलब हो गया, इसे हम बोलेंगे इनहेरिटेड भी बोलते हैं। क्या? इनहेरिटेड hemolytic anemia भी बोलेंगे, इनहेरिटेड hemolytic anemia भी बोलेंगे। क्यों, क्यों बोलते हैं? इसमें क्या होता है, एक या दो या मोर जीन, जीन जो होता है ना, जो कंट्रोल करता है आरबीसी का प्रोडक्शन का, जो क्या करता है, ऐसी जीन जो क्या करता है, कंट्रोल करता है आरबीसी का प्रोडक्शन में वह फंक्शन प्रॉपरली नहीं कर पाता है, फंक्शन प्रॉपरली नहीं कर पाता है। मतलब ऐसा जीन जो आरबीसी का प्रोडक्शन करे, ऐसा जीन जो एक या एक से ज्यादा जीन जो आरबीसी का प्रोडक्शन करे, अगर उसका फंक्शन प्रॉपरली ना हो, इसका मतलब उसे बोलेंगे इंट्रिंसिक hemolytic anemia. और यह इंट्रिंसिक को इसीलिए इनहेरिटेड हीमोलाइटिक बोलते हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ पे आ गया एक सबका बाप जीन, जीन आ गया, तो जीन का तो इनहेरिटेंस होता है ना, तो इसका मतलब इसे बोलेंगे इंट्रिंसिक hemolytic anemia या इनहेरिटेड hemolytic anemia. इसमें क्या होता है, जो इनहेरिटेड में इंट्रिंसिक में क्या होगा, जो आरबीसी है ना, इस आरबीसी का डिस्ट्रक्शन जो नॉर्मल आरबीसी है उससे पहले हो जाता है, उससे पहले हो जाता है, याद रखना, ये बहुत इंपॉर्टेंट था। तो एक चीज अपन याद रखना कि इंट्रिंसिक में थोड़ा सा और अपन बात करें तो इंट्रिंसिक में क्या होता है कि जो आरबीसी का जो सिकल सेल ANEMIA अपन बात करेंगे, नो थैलेसेमिया बात करेंगे, नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे, नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। इसमें इंट्रिंसिक में तुम्हें नॉर्मोसाइटिक बोलेंगे, नॉर्मोसाइटिक ANEMIA आए बोलेंगे। क्यों? क्योंकि इंट्रिंसिक में क्या हो गया, तुम्हारा जीन का डिस्ट्रक्शन हुआ और जीन क्या कर रहा है, प्रॉपरली फंक्शन नहीं कर रहा है। इसका मतलब जब आरबीसी का प्रोडक्शन सही नहीं होगा और आरबीसी का प्रोडक्शन सही नहीं हो रहा है, इसका मतलब रेड जो आरबीसी का प्रोडक्शन सही नहीं हो रहा है, इसका मतलब आरबीसी उसमें क्या हो जाएगा, कम हो रहा है ना, इसका आरबीसी कम हो रहा है, इसका मतलब आरबीसी का डिस्ट्रक्शन ज्यादा हो रहा है, आरबीसी का डिस्ट्रक्शन ज्यादा हो रहा है। जब आरबीसी का डिस्ट्रक्शन तुम्हें ज्यादा हो रहा है तो, तो आरबीसी का डिस्ट्रक्शन ज्यादा हो रहा है, तो इसका मतलब जो हीमोग्लोबिन है ना, तो हीमोग्लोबिन में का जो सिंथेसिस है वो भी कम होगा। हीमोग्लोबिन का सिंथेसिस, हीमोग्लोबिन का सिंथेसिस कम होना, इसका मतलब हीमोग्लोबिन का कैटाबॉलिज्म, कैटाबॉलिज्म, हीमोग्लोबिन का कैटाबॉलिज्म ज़्यादा हो रहा है। जब हीमोग्लोबिन का कैटाबॉलिज्म ज़्यादा है और हीमोग्लोबिन जिसके कारण कम हो रहा है, तो हीमोग्लोबिन का कम होना, इसका मतलब इसे हम क्या बोलेंगे, हाइपोक्रोमिक वर्ड यूज करेंगे। यहाँ पे क्या बोलेंगे, हाइपोक्रोमिक। जब भी इंट्रिंसिक hemolytic anemia आएगा तो अपन क्या बात करेंगे, हाइपोक्रोमिक का बात करेंगे। क्या बात करेंगे, हाइपोक्रोमिक का बात करेंगे। और दूसरी बात, इसमें जो साइज होगा ना, थैलेसेमिया के केस में आरबीसी, अ, सिकल सेल में क्या होता है, सिकल शेप होता है। क्या सिकल सेल में सिकल शेप हो गया। और यहाँ पे क्या हो जाएगा, जो थैलेसेमिया केस है तो यहाँ पे थैलेसेमिया बोलो या इंट्रिंसिक बोल सकते हो, तो इसमें क्या हो जाएगा, इरेगुलर तो होगा ही होगा, इरेगुलर होगा और माइक्रोसाइटिक होगा और हाइपोक्रोमिक होगा। और अपन बात कर लिए आरबीसी क्या हो जाएगा, वहाँ पे हाइपोक्रोमिक होता है, बात कर चुके थे।
सॉरी यहाँ पे माइक्रो होगा, क्या हो जाएगा, माइक्रोसाइटिक ANEMIA होगा। क्या माइक्रोसाइटिक, थोड़ा बोलने में थोड़ा लिखने में दिक्कत हो गया, कंफ्यूज कर गया, और माइक्रोसाइटिक ANEMIA हो गया। ये समझ में आ गया, इतना समझ में आ गया। अब हम बात करते हैं nutri-, nutrition deficiency anemia. Nutrition deficiency anemia में क्या होगा कि न्यूट्रिशन का कमी होगा, और न्यूट्रिशन का कमी सबसे इंपॉर्टेंट न्यूट्रिशन याद रखना आयरन डेफिशिएंसी। आयरन डेफिशिएंसी जो मोस्ट कॉमन कॉज होता है ANEMIA का, आयरन डेफिशिएंसी जो मोस्ट कॉमन कॉज, कॉज होता है हर जगह देखने को मिलेगा। और दूसरी important university point of view से भी यह ANEMIA बहुत इंपॉर्टेंट है। आपसे हीमोग्लोबिन, अ, जहाँ पे भी आयरन लिख दे या बोल दे न्यूट्रिशन डेफिशिएंसी है तो वहाँ पे एक आप तुक्का भी लगा सकते हो, वहाँ पे आयरन डेफिशिएंसी ANEMIA आपसे पूछ रहा है। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, न्यूट्रिशन डेफिशिएंसी ANEMIA है, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, न्यूट्रिशन नाम से पता चला न्यूट्रिशन सब्सटेंस का जो न्यूट्रिटिव सब्सटेंस है उसका डेफिशिएंसी होगा। और न्यूट्रिटिव, न्यूट्रिटिव सब्सटेंस में भी क्या आयरन का डेफिशिएंसी हो रहा है, इसीलिए इसे आयरन डेफिशिएंसी ANEMIA बोलेंगे। और ये तुम्हें मोस्ट कॉमन टाइप का होता है। इसमें जो आरबीसी है ना माइक्रोसाइटिक और हाइपोक्रोमिक होगा। माइक्रोसाइटिक और हाइपोक्रोमिक बाद में अपन हर बार बात कर चुके हैं, माइक्रोसाइटिक और हाइपोक्रोमिक। माइक्रोसाइटिक क्यों होता है, देखो माइक्रोसाइटिक का मतलब हो गया तुम्हारा माइक्रो मतलब से, माइक्रो मतलब क्या हो गया, माइक्रो मतलब जिस, जिस आरबीसी का सेल का साइज छोटा है। आरबीसी का सेल का साइज छोटा कब होगा, जब एक बार माइक्रोसाइटिक में क्यों होता है, क्योंकि देखो जो, हम्म, और हाइपोक्रोमिक, सबसे पहले हाइपोक्रोमिक समझो। हाइपोक्रोमिक जब देखो हीमोग्लोबिन के लिए आयरन बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर का होता है हीमोग्लोबिन के सिंथेसिस के लिए। जब आयरन यहाँ पे कम हो रहा है, आयरन कम, कम हो रहा है, इसका मतलब एडिक्वेट अमाउंट में हीमोग्लोबिन का सिंथेसिस नहीं हो रहा है। जब एडिक्वेट अमाउंट में हीमोग्लोबिन का सिंथेसिस नहीं हो रहा है तो इसका मतलब हीमोग्लोबिन तुम्हें कम मिलेगा। जब हीमोग्लोबिन तुम्हें कम हो रहा है इसका मतलब उसे क्या बोलेंगे, हाइपोक्रोमिक बोलेंगे। जब एक सेल के अंदर हीमोग्लोबिन कम है ना, वो हीमोग्लोबिन क्या है, प्रोटीन है। अपन एक बात कर लिए थे वहां पे ऑस्मोसिस वगैरह जनरल फिजियोलॉजी में, हीमोग्लोबिन कम है तो वहां पे सेल के अंदर जो वॉल्यूम है ना सेल का वो कम हो जाएगा। हीमोग्लोबिन सेल का वहां पे क्या जाएगा, वॉल्यूम कम हो जाएगा। क्यों कम होगा, आप जनरल फिजियोलॉजी में इसका रीजन पता करना, ये क्वेश्चन है आपके लिए, क्यों कम होगा हीमोग्लोबिन कम होने से सेल का वॉल्यूम क्यों कम हो रहा है, और वॉल्यूम कम है तो इसे हम क्या बोलेंगे, माइक्रोसाइटिक ANEMIA बोलेंगे। क्या बोलेंगे अपन, माइक्रोसाइटिक ANEMIA बोलेंगे। अरे सिंपल है ना भाई, हीमोग्लोबिन अंदर है इसका मतलब, चलो वही बता देते हैं, हीमोग्लोबिन अंदर है इसका मतलब क्या हो जाएगा, सेल के अंदर वो क्या हो जाएगा, साइड के अदर अगल बगल से वो वॉल्यूम मतलब जो लिक्विड है उसको ड्रेन करेगा और सेल का साइज मेंटेन करता है हीमोग्लोबिन। लेकिन यहाँ पे हीमोग्लोबिन तो कम है तो वहाँ पे साइज जो वॉल्यूम है ना वो कम हो जाएगा वहाँ पे, इसीलिए वहाँ पे क्या बोलेंगे, माइक्रोसाइटिक ANEMIA बोलेंगे। क्या बोलेंगे, माइक्रोसाइटिक ANEMIA बोलेंगे। और इसका कॉज याद रखना, लॉस ऑफ ब्लड होता है, ANEMIA है ना भाई, loss of blood cause, loss of blood हुआ तो आयरन भी ज्यादा लॉस हो जाएगा, ब्लड में आयरन प्रेजेंट होता है, हीमोग्लोबिन लॉस होगा, आयरन ज्यादा होगा, इसका मतलब decrease intake of, decrease intake of iron करते हैं, यदि कम फूड या डाइट में आयरन कम है तब पर भी आयरन डेफिशिएंसी ANEMIA होगा। अगर पुअर एब्जॉर्प्शन होता है आयरन का इंटेस्टाइन से तो उस केस में भी आयरन डेफिशिएंसी ANEMIA होगा। अगर increase demand of iron in case of like growth and pregnancy, growth और प्रेगनेंसी के केस में आयरन का डिमांड ज़्यादा हो जाता है। अगर वहाँ पे डिमांड ज़्यादा ना हो, अगर वहाँ पे पूर्ति ना हो तो वहाँ पे भी आयरन डेफिशिएंसी कॉज हो सकता है। एक आता है कि एप्लास्टिक ANEMIA, बहुत इंपॉर्टेंट तो नहीं है अपन बट बात कर सकते हैं what is aplastic anemia.
एप्लास्टिक को क्या बोल सकते हैं? एप्लास्टिक को बोलते हैं also called bone marrow aplasia. इसे बोन मेरो एप्लासिया भी बोलेंगे। एक चीज याद रखना, यह जब बोन मेरो एप्लासिया बोल रहे हैं इसका मतलब यह कौन सा डिसऑर्डर है बेटा? यह डिसऑर्डर है रेड बोन मेरो का, रेड बोन मेरो का डिसऑर्डर है। क्या होता है ये इंपॉर्टेंट याद रखना, यह जो होता है ना, यह रेयर कंडीशन का anemia होता है, रेयर कंडीशन का anemia होता है, हर व्यक्ति को यह नहीं हो सकता, रेयरली होता है यह। क्यों? इस पे क्या होता है, जो बॉडी है ना, बॉडी नया सेल, नया ब्लड सेल प्रोडक्ट प्रोडक्शन नहीं कर पाता है। बॉडी का जो फंक्शन होता है ना, नया ब्लड सेल प्रोडक्शन करने का वो नहीं होता है। क्यों? क्योंकि इसमें बोन मेरो डैमेज हो जाएगा, बोन मेरो का डैमेज हो जाता है। बोन मेरो का डैमेज क्यों होता है? इसका कंडीशन है या तो उस पर रिपीटेड, रिपीटेड एक्सपोजर होता है एक्सरे गामा रे रेडिएशन का, और दूसरा क्या हो सकता है या तो कोई भी बैक्टीरियल टॉक्सिन के कारण, या उसके पास कोई भी ट्यूबरक्लोसिस के कारण हो जाए, या कोई भी वायरल इन्फेक्शन है जैसे हेपेटाइटिस, एचआईवी इन्फेक्शन। इसमें क्या होता है, जो आरबी ये रेड बोन मेरो है ना, उस पर ये कंडीशन आने के बाद उस रेड बोन मेरो डैमेज हो जाएगा। जब रेड बोन मेरो वहां पे रिड्यूस्ड हो जाता है, रेड बोन मेरो की जगह पे फैटी टिश्यू आ जाएगा, तो क्या रेड बोन मेरो आरबीसी का प्रोडक्शन करेगा क्या? नहीं करेगा। इसीलिए इस कंडीशन को क्या बोलेंगे, ए प्लास्टिक anemia बोलेंगे। याद रखना, बार बार बोल रहा हूं, यह एक रेयर कंडीशन का anemia है, बहुत इंपॉर्टेंट है। और दूसरी बात, यह एक नॉर्मोसाइटिक और नॉर्मोक्रोमिक होता है। नॉर्मोसाइटिक और नॉर्मोक्रोमिक, देखो प्रोडक्शन कम हो रहा है, सेल का साइज छोटा नहीं हो रहा है, प्रोडक्शन कम हो रहा है, सेल का साइज छोटा नहीं हो रहा है, इसका मतलब नॉर्मोसाइटिक हुआ ना। और नॉर्मोक्रोमिक, अगर आरबीसी कम बन रहा है तो हीमोग्लोबिन कम बनेगा, इसका मतलब यहाँ पर इसे क्या, सॉरी आरबीसी कम हो रहा है तो यहाँ पे हीमोग्लोबिन पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। मान लो सपोज that एक ही आरबीसी बना तो एक आरबीसी में तो हीमोग्लोबिन ए बनेगा ही ना उतना सफिशिएंट अमाउंट में, तो मतलब वहां पे आरबीसी का कलर तो तुम्हें नॉर्मल देखने को मिलेगा, तो इसे क्या बोलेंगे, नॉर्मोक्रोमिक बोलेंगे। याद रखना नॉर्मोक्रोमिक बोलेंगे। एक होता है तुम्हारा anemia of chronic disease. Anemia of chronic disease में क्या होता है कि यह सेकेंड कॉमन टाइप का anemia है। बस इतना याद रखना है। जब कैरेक्टरिस्टिक होता क्या होता है, इसमें जो आरबीसी का लाइफ स्पेन है ना, यह आरबीसी का लाइफ स्पेन छोटा हो जाता है। जब आरबीसी का लाइफ स्पेन छोटा होगा तो आरबी का आरबीसी का डिस्ट्रक्शन जल्दी जल्दी होगा, और आरबीसी का डिस्ट्रक्शन जल्दी जल्दी होने के कारण तो जो आरबीसी का डिक्रीज होना उसे बोलेंगे anemia ऑफ क्रोनिक डिजीज। और इसमें क्या होता है, जो आरबीसी है ना, यह आरबीसी देखो प्रोडक्शन कम हो रहा है, क्या बोल रहा है इसका, सॉरी लाइफ स्पेन शॉर्ट हो रहा है, तो जल्दी जल्दी डिस्ट्रक्शन होगा। जल्दी जल्दी डिस्ट्रक्शन होता है तो क्या उसके साइज पे डिपेंड कर रहा है क्या? नहीं, साइज पे डिपेंड नहीं कर रहा है। इसका मतलब क्या हो गया, तो साइज तो नॉर्मल रहेगा, नॉर्मोसाइटिक। और दूसरी बात, अगर साइज नॉर्मल है तो वहाँ पे क्या हो जाएगा कि नॉर्मोक्रोमिक भी होगा। क्यों? क्योंकि वहाँ पे केवल लाइफ स्पेन कम हो रहा है और कोई भी चीज़ यहाँ पे कम तुम्हें देखने को नहीं मिलेगा। मतलब इसका जो आरबीसी का जो कलर है ना, कलर भी तुम्हें नॉर्मल देखने को मिलेगा, इसीलिए क्या बोलेंगे, इसे नॉर्मोसाइटिक भी बोलेंगे और नॉर्मोक्रोमिक भी बोलेंगे। ये तो तुम्हारा anemia था। Anemia में कुछ पॉइंट है जो हमको नेक्स्ट वीडियो में बताना बहुत ज़रूरी है। इस वीडियो को अपन लाइक करो, आप लाइक करो, सब्सक्राइब करो और शेयर करो। फिजियोलॉजी है, बहुत इंटरेस्टिंग चैप्टर है। मैं प्रॉमिस कर रहा हूँ कि मैं फिजियोलॉजी को आसान कर दूंगा। Thank you so much guys for watching my video.